नमस्कार दोस्तों, डिजिटल गरिकुल में मैं श्रीकाहंत, आप लोग सब काईगवगर से स्वाध करता हूँ दोस्तों, आज मैं लेकर आए हूँ आपके लिए मंद आप सिपरफ के जितने भी ido करनट आप्रस का ही, धूर्स का उसकते हैं उन सारे करिनट आप्रस का एक कलेक्शन दोस्तों, मेरे हिसाब से सफ़लता के दो रास्ते हो सकते हूँ या तो आप लोग डेली मेरे Current Defense के सेजन को फॉलो कीजिए आप लोग को जरूर सफलता मिलेगी या तो मैं आज जो आपको Current Defense का कलेक्शन बता रहा हूँ उसे आप लोग रट जाएए आप लोग देखिएगा आप से एक भी Current Defense से नहीं चुकेगा इसे मैं दो या तीन सेजन में कम्लेट करूँगा आज ये पहला सेजन है Current Defense का तो चलिए दोस्तों सुरू करते है Current Defense के Important Month of September के कुछ कलेक्शन के बारे में पहला प्रसन है कि हाली में हिंदी दिवस के रुप में कब मनाया गया आपको बताना है निचल के ओप्शन में से 21 सितंबर के रुप में मनाया जाता है विश्व संती दिवस यानि विश्व वर्ल्ड 20 की में मनाया जाता है है एक बार में month of September की फ्लसी है हैं, खंप्लिट हो जाते हैं. आगे बढ़ता है कि रेल मंत्रा लेडरा कौन सा वेब बौटल को लांच किया गया, आपको बताना है, निचे लेक्ट है आप्षन में से दोस्तर में, यह सःयोग नामक वेब पोर्टल को लाँच किया गया यह जो वेब पोर्टल है उसे रेल मंत्रा ले यानि रेल मंत्रीकों हमारे P.U.S.Goyal द्वारा लाँच किया गया अब रेल मंदद सहयोग की है रेल सहयोग के द्वारा स्टेशनों को और ज़्यादा develop करने के लिए जो corporate सहयोग है उसे आमंतित करने के लिए rail सहयोग launch किया गया इसका अलाव रिसेंटले rail मदद भी launch किया गया railway के द्वारा rail मदद क्या है mobile application for the desire assistant during travel के द्वारा आपको किसी परकार की सिकायत यानि किसी परकार की सहायता के जरूत हो तो rail मदद एप के द्वारा आप उस हायता को प्राप्ट कर सकते है ये launch किया गया है किसके द्वारा rail मंतराले के द्वारा आपको मिल जाती है एक तो web portal है rail सहयोग और एक mobile application है मदद जो कि launch किया गया है railway के द्वारा अगला पसन है कि हाली में देश के कौन से research reactor को अधिक चमता के साथ फिर से सुरू कर दिया गया तो सही उतर हाली में अप सारा नामक जो research reactor है उसे फिर से सुरू कर दिया गया है उसे बंद कर दिया गया था ये देश की सबसे पुरानी research reactor में सी एक है जिसका नाम है अपसरा जिसे हाली में फिर से सुरू कर दिया गया है अगला परसन है कि अक्टूबर 2018 में भारत के पहले Missile Tracking Port का परिच्छन करेगा ठीक है ये कौन सी कंपणी इसके परिच्छन करने वाली है सहीत तरह इसका परिच्छन करने वाली है हिंदुस्तान से पियर्ड लिमिटेड द्वारा परिच्छन की जाने वाली है भारत की पहली Missile Tracking Port का कब इसी मंतियानी अक्टूबर के महने में परिच्छन के हाली में किस परदेश के मुख्यमंत्री ने दो अक्टूबर 2018 को युवा नेस्तम योजना के सुभारम करने की गोशना की है तो सही उतर है हाली में आंद्रपरदेश सरकार ने सुरुआत करने की गोशना की है आंद्रपरदेश के मुख्यमंत्री कौन है चंद्रबाबू नाइडियो उनी के द्वारा सुरू करने की गोशना की है कौन सा योजना सुरू करने की गोशना की है युवा नेस्तम योजना अब युवा नेस्तम योजना क्या है नेस्तम योजना है तो ये योजना क्या है इस योजना के द्वारा जो बेरोजगार युवक है उसी वक को पर्दिमाह जो है वो एक हजार रुपे के जो है वो रासी परदान किर जी जाए बेरोजगारी भत्ते के रुप में और इसे सुरुवात की जाएगी दो अक्टूबर के दिन गांधी जैन्थी के दिन अब यहां पर बच्चों के एक कंफ्यूजन होता है एक बच्चे न मुझह कमेंट किय किसंतर इग्जाम वारियर पुस्तक किस ने लखाया। तो सभी उतर इग्जाम वारियर जो पहली पुस्तक लिखी गई है वो हमारे प्रदान मंतिर नरेंदर मोधी के द्वारा लिखी गई है पर उस पुस्तक का तेलगू वर्जन में जो conversion किया है तेलगू वर्जन में उसे translate किया है किसने प्रकास जावड़े करने तो यहाँ पे ध्यान रखिए अगर पूछा जाता है कि exam warrior पुस्तक किसने लिखी तो वह नरेंदर मोधी ने लिखी है कि exam time में आप कैसे उस tension से बहार निकल सकते हैं क्या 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 उपाई कर सकते हैं और उसका तेलगू वर्जन में translate किया है किसने प्रकास जावड़े करने तो इसने आपको confused मत हुईएगा प्रसन है कि IAAF Continental Cup में पदक जीतने वाले पहले भारतिया कौन बन गया है तो सही उत्तहले पहले भारतिया बन गया है अरपिंदर सिंग अरपिंदर सिंग IAAF Continental Cup में पदक जीतने वाले पहले भारतिया बन गया है दो मुख्य प्रस्ण बन सकते हैं कि आर्पिंदर सिंग का सम्मत की स्खेल से हैं तो यह एथलेट से हैं इसके अलावा IAF Continental Cup की बात की जारी है तो IAF का फुल्फम किया है IAF का फुल्फम है International Association of Athletic Federation और उसी में पदक जीतने वाले पहले भरतिय बन गए है अर्पिंदर सिंग इस साल का सबसे महत्वपूर्ण प्रस्ण आपके आने वाले एक्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है इन चार प्रस्णों में से एक प्रस्ण तो आपके आने वाले एक्जाम में जरूर बनेंगे वह है कि US Open Tennis Tournament 2018 में पुरुस का एकल यानि जो में सिंगल का किताब किसमें जीता है तो सही उतर है में सिंगल का किताब जीतने वाले है नौवाग जोकोविच तो जैसे आप लोग पिक्चर में देख पारे है यह है नौवाग जोकोविच औ एक तो होता है Australian Open दूसरा जो होता है फ्रेंच Open तीसरा जो होता है विल्मल्डन और चौथा जो होता है वो US Open होता है और US Open का सिंगल का खिताब जीता है उन्होंने नौवाग जोकोविच ने जीता है इसका अलबा अगर पोश्चन को चेंज करके कर दिया जाए कि US Open में माइक ब्रेंड ने जीता है जैक जो है मेंस डबल में जीता है इसके अलावा वमेंस डबल की बात देख सकते हैं इस सब आप लोग बाकि देख लेजिए मैं ज्यादा डिस्कॉस नहीं करना चाहूंगा इसका अलावा दूसरी जो है और फ्रेंच ओपन के लिस्ट यहाँ आ दूसरा ऑस्टेलियन ओपन तिसरा फ्रेंच ओपन और चौता जो है विंबल्डन इन चारों में से एक प्रशन आपके एक्जाम में जरूर से जरूर आएंगे आप लोग इन चारों लेश्ट को रड़ चाहिए अगला परसन है कि जनरल पूर्ण चंदर थापा किस देश के नए सेना प्रमुग बन गया है तो सही उत्तर हाली में हमारे परोसी देश नेपाल नेपाल के सेना प्रमुक बन गये हैं जेनरल पॉरंट चेंज थापा यह जैसे आपले पिक्चर में देख पारे हैं जेनरल पॉरंट चेंज थापा और यहीं नेपाल के नए सेना प्रमुक बने हैं आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगला प्रशन है बैंकिंग के संब्धित की एक्सिस बैंक का अगले MD यानि मैनेजिंग डिरेक्टर और CEO यानि Chief Executive Officer किसे निउक्त किया गया है तो सही उतर हाली में ये गोशना कियी गई कि Axis Bank के नए MD और CEO कौन होंगे आमिताब चौदरी जी तो जैसे आप लोग पिक्चर में देख पार है यह है अमिताब चौदरी जी और यह Axis Bank के अगले MD और CEO होंगे अमिताब चौदरी में 10 नए बैंक के MD और CEO को चेंज किया गया यह बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप लोग बैंकिंग के तयारी कर रहे है ऐसे नॉर्मल जो भी एक्जाम के तयारी कर रहे है उसमें भी पूछाए सकता है इन 10 जो है चेंजिस हुए है रिसेंटली बैं कारिया है आप लोग चाहिए तो इसे में देख सकते हैं इसका लिंक में डिस्किप्सिन बॉक्स में दे दूगा यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है सारी चीज़े अपसने के हाली में कहां अंतराश्ट यह आयुर्वेधिक कॉंग्रेस यानि यह इसी आई वी सी के नाम दिय आया जाता है इंटनेशनल आयुर्वेधि कॉंग्रेस आयऊजीत की गए तो सही उतर ही यह आयोजीत की गिएु हाली में नीधर लैंडों में यह से आप लोक देख पारे पिक्ट्र में इनटनेशनल आययुर्वेधिक कॉंगरेस में बोक यह कि इतने नंबर का इंटने काि चारी किया जाएगा आपको बताना है तो सही उत्तर है भारते तहवार दिवाली के लिए सही उत्राष्टर के द्वारा एक अलग से टिकट चारी किया जाएगा डाक टिकट पु스द्राष्टर कारणद के द्वारा इंडिया ग्लोबल अमबिशन यह पुस्तक जो है किसके द्वारा लिखी गई है तो सही उतर है यह पुस्तक भरत Karnath के द्वारा लिखी गई है तो जैसे आप लोग देख पार ये है पुस्तक का फ्रेंट पेज और इसी लिखा गया है भरत करनत के द्वारा बुक का नाम है Staging Forward नरेंदर मोदी अंडियन ग्लोबल एंबिशन कलावा हाली में कपिल सिबल जो की पहले मंतिर रह चुके हैं कॉंग्रेस के समय पे उसके द्वारा एक बुक लिखी गए बुक का नाम है Sates of Truth कलावसने के हाली में खबरों में रहा देश का सबसे बड़ा और एशिया का दूसरी सबसे बड़ा Red Road Bridge जिसके नाम कोन सा है Bougie Bil का निर्मान किस नधी पर किया गया है तो सही उतर है इसका निर्मान किया गया ब्रहमपूत्र नधी पे निर्मान होए Bragaputra नधी पे तो यहां Corporal ad念 reconstone बनता है कि Bougie Bill यह जो निर्मान है वो कहा पर हुआ है यह जो है यह जो आसाम में हुआ है Actually में आसाम के दामजी district को देब्रुगर district से जोड़ेगी यह बोगी बिल जो bridge बन रही है railroad bridge इसके अलबा इसके construction की बात करें तो 2002 में इसके सुरुवात हो चुकी है इसके longest span की बात करें तो 125 मिटर लंबा है इसका longest span स्पैन और अब यह जो प्रोजेक्ट है एंड होने वाला है 2018 में हाली में कंप्रिट हुआ है जो कि ब्रहुंपुतर नदी पे बनने वाली है अब ब्रहुंपुतर नदी के बाद आते ही तुर्ण आपके दिमाग में आना चाहिए कि बाई बॉल्यूम भारत का सबसे बड़ा जो नदी है वो ब्रहुंपुतर नदी है और उनके बाई लैंट बाच की जाए तो सबसे लंबा और सबसे लंबी नदी है भारत की गंगा नदी परसने की एशियन गेम 2018 के लिए सबसे मुल्यवान खिलाडी यानि Most Valuable Player के रूप में किसे चुना गया है तो सही उते है एक जैपैनिस स्वीमर है जिसका नाम है रिकाको इकी जैसे देख पार है इकी रिकाको या तो रिकाको इकी के नाम से जाने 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 वाली प्लेयर कहां की है जापान की है जो कि एक तैराख है उसे Most Valuable Player यानि सबसे मुल्यवान खिलाडी के रूप में चुना गया है 2018 के ACM Games का परसने की Arrow India 2019 का आयोजन कहां किया जाएगा आपको बताना है निचल के आप्शन में से तो सही उतर है यह आयोजन किया जाएगा बैंगलूरू म किसे प्रतिस्टित UNIATF पुरुषका से सम्वानित किया गया है आपको बताना है निचल के आप्शन में से तो सही उतर हाली में मनो जल्लानी जी को UNIATF पुरुषका से सम्वानित किया गया है तो सही उतर बता दो दोस्तों कि UNIATF का पूल फॉम है United Integrated Task Force for the Prevention and Control of Nano Communicable Diseases यानि जो Communicable Diseases से उसके रोक थाम के लिए विसिस्ट कारी के लिए ये पुरुषकार परदान किया जाता है और इस बार का पुरुषकार परदान किया गया किसे मनो जल्लानी जी को आगे बढ़ते हैं दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगो को मेरा ये वीडियो पसंद आए तो जरू लाइक करना मत भूलिए क्यूंकि आपका लाइक मेरे मोटिवेशन का सोर्स है इसके साथ साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी सेर करें ताकि उनको इस वीडियो को फाइदा पहुँच पाया अगला पसने के हाली में किस देश के होकी कप्तान ने अंतराष्ट ये होकी यानि इंटरनेशनल होकी से सेवा निमर्ति यानि रिटार्मेंट की घोशना कर दी है तो सही उतर है हमारे देश भाग की भारत के जो होकी प्लियर है के कप्तान है हमारे कप्तान सरदार सिंग जी उन्होंने हाली में सेवा निर्थवित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वित्वि यानि भारत और USA के बीच में जो सहन्य अभ्यास होती है, उसे किस नाम से जाना जाता है, तो सही उत्तर है, उसका नाम है युद अभ्यास, तो डायटले अगर परस्ट में पूछा जाए कि युद अभ्यास, सहन्य अभ्यास के बीच में होता है, तो भारत और USA के बीच में हो कि इंडेयन बैंक आस्यूसिशन के चैर्मेन के रूप में दूपagan कि पुछा जाए कि इंडेयन बैंके टांक के से लेह मोहन भी टांक से ले तो एंस यू है किसके इंडियन बैंक एसोसीशन के परसन है कि पहला अंतराष्टे खोको चेंपियनसिप कहा आयोजित किया जाएगा तो सही उतर है कि ये आयोजित किया जाएगा इंगलेंड में खोको आपको पता है कि दूस्त पर एक खेल है और उसका पहला अंतराश्टी आयोजिन जो है वो इंग्लेंड में किया जाएगा इसला परसन है कि मार्जर सारिक को हाली में किस देश के परधान मंदरी के रूप में नुक्त किया गया है तो सही उतर हाली में स्लोवाकिया के ने परधान मंदरी के रूप में मार्जर सारिक को चुन लिया गया है आपकी जिएक दूस्तों स्लोवेनिया है मार्जर सारिक को हाली में स्लोवेनिया के ने परधान मंदरी के रूप में नुक्त किया गया है यह स्लोवेनिया है याद रखिए आप लोग पिक्चर में देख पारे हैं यही है मार्जस सारिक और यह स्लोवेनिया के नहीं परदहन बंतरी होंगे पर सेरिक परे स्लोवेनिया के बारे में जैसे में थोड़े देर पहले पहले बताया पे अगर प्रसन आजाए कि सलेृनेक्ष 2018 भारत और किस देश के बीज़ के एक नौ से नाखियास है तो सही उट तरह भारता पस्रिलनका के बीज़ का एक नो से नाखियास है जिसका ननमे स कमेंड बॉक्स पर कमेंड कीजिए मैत्री युदेभ्याज की नोदेशों के बीच में होता है इसे इंगलेस में ग्लोबल मॉबिलेटरी हैकाथान 2018 कहा जाता है जिसे कहां किया जाएगा वो नए दिल्ली में उसका उद्गटन किया जाएगा सिकर सम्मिलन का परसना है कि एक ट्रिलियन डॉलर बाजार मुल्य तक पहुशने वाली कौन सी कमपनी अमेरिकन कमपनी बन गई है यानि कौन सी दूसरी ऐसी कमपनी है जो की एक ट्रिलियन डॉलर के बाजार मुल्य को हाले में उसने क्रॉस किया है तो सही होतार है वो जो कमपनी है एक कॉमर्स कमपनी से सुरुआत करने वाली कमपनी अमेज़न ने हाली में एक ट्रिलियन डॉलर बाजार मोले क्रॉस करने वाली दूसरी कमपणी बन गई है यूस की तो यहां पर एक बात आ रही है हर बार कि यह दूसरी कमपणी बन गई है तो पहली company कौन है पहली company है Apple और दूसरी company जो बनी हुए Amazon और जो भी यह सेब लिस्ट है इनके CEO आपके लिए बहुत important है जैसे कि Amazon के CEO कौन है जेब बेजोज आपके CEO है Google के CEO कौन है इसके बारे इम पुछाए सकता है वारत के सुन्दर पेचाई Google के CEO है Microsoft के CEO कौन है सकतम नाडेला Microsoft के CEO है आपके लिए प्रसन है कि Apple के CEO कौन है अगला प्रसन है कि Saab Cup कहा आयोजित किया जाएगा आपके बताना है निचल के option में से तो सही उतर यह आयोजित किया जाएगा हमारे पड़ोसी देश बंगला देश में Saab Cup आयोजित किया जाएगा Saab Cup का संबंद किस स्केल से Saab Cup है फुटबॉल से संबंदित है आगे बढ़ते हैं अगला प्रसन है Unified of Modern India नामक किताब किसके लिखक कोन है आपके बताना है नीचे लिखक आप्शन में से तो सही उतर है इसके लिखक है आर्पी सिंग जी जैसे आप लिख ये पुस्तक देख पा रहे हैं ये आर्पी सिंग द्वारा लिखित है सरदार पटेल Unified of Modern India तो ये पुस्तक आपके लिए बहुत important है इसके लिखक के बारे में डार्टली प्रसन आ सकता है आगे बढ़ते हैं अगला प्रसन है कि हाली में डबलू एचो के दक्षिन पुर्व एशिया चितर के छेत्री निर्देसक के रूप में किसे निर्वाचित किया गिया है तो सही उतर हाली में पूनम खितरपाल सिंग जैसे आप लोग देख पार है । डबूनम खेतरपाल सिंग जी को वर्ल्ड हिल्द ऑर्गिनाजेशन के दक्षिन पुर्व एशिया चितर के निर्देसक के रुप में नियुक किया गिया है तो जैसे आप लोग देख पार है यह है कौन पूनम, खेतरपाल सिंग और यहीं WHO के दक्षिन पुरू एसिया चेतर के निर्दे सक है यहीं से दो-तिन परसन बनता है कि WHO का हेड़कॉर्टर कहां पे तो जुनेवा सुजलेंड में है, हेड़कॉर्टर अभी हेड़कॉर्टर है, टुटरोज, एड्रॉम उसके हेड़ है, और फाउंडेशन का फुई थी WHO ने वर्ल्ड हेड़ और्गनाजेशन की तो 7 अप्रेल 1948 को हुई थी परते हैं, अगला पसना है कि पाकिस्तान के ने राष्टरपती के रूप में हाली में किसे ही चुना गया है तो सही उतर हाली में पाकिस्तान के ने राष्टरपती के रूप में आरीफ अलवी जी को चुन लिया गया है तो जैसे आप लोग देख पर यह है आरीफ अलवी जी और यही पाकिस्तान के ने राष्टरपती होंगे पाकिस्तान के प्रधान मंत्री कौन है दोस्तों उन्हें भी रिसेंटली चुना गया है इमरान घान जो की एक कर्केटर थे उन्हें चुन लिया गया है पाकिस्तान के नए परधानमंतरी के रूप में परसने के हाली में State Bank of India का परबंद नर्देसक के रूप में किसे चुना गया है तो सही उतर है के हाली में State Bank of India परबंद नर्देसक यानि इसे Managing Director कहा जाता है के रूप में अंसुला कांट को चुन लिया गया है अगला परसन है के हाली में Data Set Search किस कमपनी द्वारा लांच किया गया है अगला परसन है कि स्ताइ स्मार्ट सहरो का वार्षिक सम्मेलन हाली में कहा आयुजित किया जाएगा इसके घोशना की गया तो सही उतर है यह आयुजित किया जाएगा बैंगलूरू में अब बैंगलूरू को नाम आते है तुरंट आपके दिमाग में आना चाहिए कि बैंगलूरूरू यह एक ऐसा City है जो उन्होंने अपना Official Logo लांच किया है अगला परसन है कि जैकमा किस कमपनी के सरसंस्तापक और अजधक्ष है किस कमपनी के जो फाउंडर है जैकमा जो उन्होंने हाली में सेवा निवर्टी की याने रिटार्मेंट की घोशना की दी है तो सही उतर है कि जैकमा अली बाबा के फाउंडर इसके अलावा CEO है अभी सानर देसक भी है जैसे आप लोग देख पार यह है जैकमा अब अली बाबा क्या है अली बाबा चाइना के सबसे बड़ी एकॉमर्स कमपनी है जैकमा ने हाली में रिटार्मेंट की घोशना कर दी है अगला परसना के हाली में विश्व हिंदू कॉंगरिस 2018 कहां जब आली बाबा की बात आई है, अली बाबा एकमर्स कंपनी है, इसका फाउंडेशन को भुआ था, 1999 में चाइना के हांजों में इसका फाउंडेशन हुआ था, करिंटली इसके सी-ई-ओ कौन है, तो डेनियल जां इसका सी-ओ है, और इसका फाउंड़ कौन है, तो अली बाबा के फाउंडर है, जैक माई अगला परसने के चेक गनराज के साथ हाली में भारत ने कितने समझोते पर हंस्ताचर किये हैं तो सही उत्तर है कुलपाँ समझोते पर हंस्ताचर किये हैं हाली में चेक गनराज ने भारत के साथ आगे बढ़ते हैं अगला परसना है कि हाली में विश्व हिंदु कॉंग्रेस 2018 कहां सुरू हुई आपको बताना है निचलिक ओप्षिन में से तो सही उत्तर है हाली में ये शुरू हुई सिकागो में कौन सा वर्ल हिंदू कॉंग्रेस 2018 कब सितंबर 7 से लिके 9 2018 सक ये चली है परसने कि अंकूर मित्तल का सम्मध किस खेल से है सही उत्तर है इनका सम्मध है पुर्षो के डबल टाम से यानि इनका सम्मध रैटली सुटिंग से है अंकूर मित्तल परसने कि भारतिये नौसिना ने हाली में कहां प्रतिस्टिट ककाड़ो कप 2018 जीत लिया है तो सही उत्तर है भारते नॉसिना ने हाली में आस्ट्रेलिया में काकाडो कप 2018 जित लिया है ये भारते नॉसिना का एक खिल है और इसी जित लिया है भारते नॉसिना के टीम ने आउस्टेलिया में आउजित की गई थी ये एक बहु प्रक्षिय समुद्री अभ्यास है। इसने के हाली में SBI मीच्वल फंड के प्रबंद नर्देसक और मुख्य कारी-कारी-कारी-कारी के रुप में किसे न्युक किया गया है। तो सही उत्तर हाली में अस्वीनी भाटिया को राज्य विधान सभा ने पादित कर दिया है। तो सही उत्तर है उरिश्या। उरिश्या के राज्य विधान सभा के स्तापना के मांग को हाली में विधान सभा ने पादित कर दिया है। इक अनाम आते हैं दो तिन चीज़े आपको और ध्यान में रखिए है। कि उरिश् पॉरिशा की राजदानी है बुबनेश्वर, चेप मिनिस्टर है नवीन पतनायकर गॉवर्नर है गनेसीलाल। इसके लावा उरिशा ही एकमातर राज है जिनोने जन जाती औराणी, यही ट्राइबल क्वेन की खोश्णा की है। ट्राइबल क्वेन की विवंसी है पल्लवी द ही एक ऐसा राज्य है जिन्होंने खुद का खाइद सुरक्षा अधेनियम लागू किया है इसके लावा हाली में ओडिशन ने तीन सो क्रोर की सिचाइब तो यूजनल लागू की और ग्रीन महानेदी मिशन की सुरुआत भी ओडिशने की है आगे बढ़ते हैं अगला परसने की हाली में किसे यूपी आई भुकतान प्लेटफॉर्म में अपना नाम बदल दिया है तो सही उत्तर है हाली में किसने चेंच किया है तेज तेज जो थी पहले जैसे की पेटियम है और फोन पे है ये सब चीजे क्या है एक मॉबाइल की तेज नाम से जाना जाता था उसका नाम बदल के यूपी आई प्लेटफॉर्म का नाम बदल के आप गूगल पे कर दिया गया है तो सही उत्तर है ये उत्तर कोरियम मेजवानी करने वाला है 2019 की एशिया यूवा भारत तोलन चेंपियंशिप 2019 का बहुत इंपॉर्टेंट इस मत का सबसे पॉर्टेंट प exploring है डो इंपॉर्टेंट हो जाते एक तो एशियन गेम इंपॉर्टेंट हो जाता है जूसरा जो है इंसलेम हुए उट पॉर्टेंट हो जाते है तो एस इंदोनेशिया की राज़ानी जगार यार्था और पलंबंग सीटी में हुआ ता। और यह कितने नंबर का इशिन गेम था, यह अठारवा इशिन गेम था, इसके अलावा इसमें सबसे ज़्यादा पदक किस देश में जीता, तो सबसे ज़्यादा पदक इसमें चाइना ने जीता है, इसके अलावा भारत का कौन सा इस्तान रहा है, तो भारत इसमें आठवे इ कौन थी तो नीरज चोपड़ा जो कि एक जैबलीन ध्रोहरे आप्रिंग सरेमनी के सुरुवाद की थी और क्लोजिंग सरेमनी रानी रामपाल ने सुरुवाद की थी जो एक होकी प्लेयर है भारत की परतम गोल्ड मेडल किसने जीता भारत की और से तो बजरंग पुनिया ने इसमें जितनी भी इंपॉर्टेंट प्रस्न बन सकते हैं उसे मैंने इंक्लूड कर दिया है एक वीडियो के माध्यम से इंगें से संब्धे कुल 45 प्रस्नों को मैंने इंक्लूड किया है जो कि बहुत ही महत्यपूर्ण है अगर आप लोग इस वीडियो को देखते हैं तो इ विनाए कुमार जी को इस पात मंताले के नए सचीब के रूप में निक्ट किया गया है चले आगे बढ़ते हैं दोस्तों परस्न में बहुत ही महत्यपूर्ण है कि हाली में बिमस्टेक का नया अध्धक्ष के रूप में कौन से दियस को चुन लिया गया है तो सही उतर हाली में स्रिलंका को बिमस्टेक के नए अध्धक्ष के रूप में चुन लिया गया है पहले ये अध्धक्ष के पास थे परहाली में स्रिलंका को बिमस्टेक के नए अध्धक्ष के रूप में चुन लिया गया है इसके लाव जब बिमस्टेक के बारे में बारे में बिमस्टेक एन एकॉनोमिकल कॉर्परेशन और इसके अलवा बिमस्टेक आके में है क्या ये बंगाल के खाड़ी के आस पास के साथ देशों का समू है ठीक है इसके स्थापना के बात करें तो साथ जुन 1997 यानि 1997 के वह इसके स्थापना भी थी इसके हीड़ कौटर बंगलादेस के कौन से है पांगदेस भूटान नेपाल मायनमार श्री लंका इंडिया और थाईलेंड ये कुल साथ देश है अगला पस्थन के हाली में आर बिय यानि रिजर्ब बैंक आप इंडिया ने किस बैंक के लाइसंस को रद कर दिया है तो सही उत्तर है हाल में आर बिया ने ऑप्रेल 1935 को श्मिस्तापना भूँ ती, कब राश्ट्र कित हुआ था , जनवरी 1999 ственно 49 एक अप्रेल 1935 इसका अलाव आप पुछन सकता है कि वर्तमान में गवरणर कोन है , जनवरेगी इस стороны 2018 में भारतिय महिला होकी टीम ने कौन सा पदक जीता है तो सही उत्तर है भारतिय महिला होकी टीम ने हाली में राजत पदक जीता है जालो एक खेल की बात करें तो हाली में ये प्रसन आ गया कि साक्षी चौधरी का सम्ध किस केल से है तो सेयूतर साक्षी चौधरी का संब्ध है मुक्यबाजी से इस तरह से यूप पूछे या सकते हैं कि सीमा पुनिया का संब्ध किस केल से है तो सीमा पुनिया एक डिसकस थ्रोर है इसका संब्ध है डिसकस थ्रो से तो सेयूतर 1 सितंबर 2018 को पूरे भारत में लाँच किया गया इसी IPPB के नाम से जाना जाता है इंडियन पोस्ट पेयमेंट बैंक के नाम आते ही दो तीन चीज़ा आपको ध्यान रखनी है सबसे पहले इंडियन पोस्ट पेयमेंट बैंक के हेड़कॉर्टर कहां पे है नियू देली में है फाउंडेशन का भी 2017 में इसके फाउंडेशन हुई मोटो क्या है IPPB का यानि इंडियन पोस्ट पेयमेंट बैंक का तो आपका बैंक आपका दौर इसदा मोटो आप इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक ये पोस्ट आपिस इंडियन पोस्ट आपिस के दौरा इस पोस्ट पेमेंट बैंक को सुरुआत किया गया है इसके Currently Managing Director or CEO कौन है तो Mr. Suresh Settay जी Currently Managing Director or CEO है Indian Post payment Bank के क्योंकि Recently Indian Post payment Bank को launch किया गया तो यह सारे importance जानकारिया आपको लिए बहुत ली important हो जाती है अब इसने के हाली में मुंबई हवाई अड़े का नाम को बदल कर क्या कर दिया गया है पर अब इसे महराज जो है वो एड़ कर दिया गया है चदरपती सिवाजी महराज International Airport लपसने निमलिकित में इसे किस बैंक की सबसे ज़्यादा विदेसी साखाए है सही उत्तर स्टेट बैंक आप इंडिया की सबसे ज़्यादा विदेसी साखाए है सितंबर 2018 में किस कमपणी ने बैंगलूरू में दुनिया का सबसे बड़ा मुबाइल एक्सपिरियंस जोन को खोला है सैमसंग नामक जो कमपनी है उन्होंने हाली में बैंगलोरी में दुनिया के सबसे बड़ी मुबाइल एक्सपिरियंस जोन को खोला है दोस्तो आज के लिए इतना ही ये सारी प्रशना आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है आप लोग जरूर पर रियली में बहुत साटिस्प्रक्शन मिलता है इसके अलावा आपको करना ये है इस वीडियो आपको दोस्तों को भी सेर करना है ताकि उनको भी इस वीडियो का फाइदा पहुँच पाए इसके अलावा इसका नेक्स्ट पार्ट जो है बाकि मेरे चैनल का नाम ही डाल दीजेगा स्री डिजिटल गुरुकुल डाट कॉम पे लॉग इन कीजेगा और आपको सारी इन सारे डिटेल जो है और डे के करन्ट है पर साथ में जो ये एक साथ के करन्ट है पर सारे चीज़े मिल जाएंगी प्रैक्टिस के लिए बिल्कुल फ्री इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आप क्लिक करके डारेक्ट लिए वहाँ भी पहुंच सकते हैं इसके साथ आप चाहे तो मेरे साथ मेरे फेस्बुक पेज और मेरे टेलिग्राम पेज से भी जुड़ सकते हैं उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो दो थैंक्स पर वाचिंग में वीडियो में जल्द ही लोटूँगा नई वीडियो ने नॉलिज के साथ तब तक हसते रहें मुस्कुराते रहें जै हिंद जै भारत दोस्तो